Welcome to my channel Tarsala's basic topic. ठीक है, आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं। इसमें हम एक्सप्लेन करेंगे जो चार्टर एक्ट एक्ट हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट चार्टर एक्ट हैं। Charter act of 1813, charter act of 1833 और charter act of 1853। ठीक है, इसको हम इस वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, charter act of 1830 13। ठीक है, ठीक है, ये जो एक्ट है चार्टर एक्ट, ये अभी हमने आपको एक्सप्लेन किया रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 जो प्लेलिस्ट है उसमें पड़ा होगा। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट एक्ट आता है वो charter act of 1830। इसमें तीन चार क्वेश्चन बनते हैं इस टॉपिक से ऑब्जेक्टिव में। अगर जैसे आपका कॉलेज में सिलेबस है charter act of 1830 तो, तो आपको सारे पॉइंट किसके लिए करने हैं, आपको उसको एक्सप्लेनेशन के लिए। अगर ये आपको ऑब्जेक्टिव में देना है तो इसमें तीन चार पॉइंट बनते हैं, तो वो आप देखिए। ठीक है, पहला जो पॉइंट है वो वन लाख रुपीज़ एजुकेशन के लिए। ठीक है, एजुकेशन के लिए इस एक्ट के लिए आया था कि इंडियंस की एजुकेशन के लिए हम लोग वन लाख रुपीज़ करेंगे। ठीक है, जो सेकंड पॉइंट है मोस्ट इम्पॉर्टेंट, टी ट्रेड और trade with China. Tea trade और ट्रेड विद चाइना, ब्रिटिशर्स ने सब कुछ ट्रेड विद चाइना। ठीक है, ठीक है, तो इन्होंने क्या किया कि ट्रेड इंडिया में जो उनका ट्रेड चल रहा था उसको बंद करने की बात की, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ आई थी तो अंग्रेज़ में और भी तो कंपनियाँ होंगी। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को इतना फ़ायदा हो रहा था तो दूसरी कंपनियाँ जो इंग्लैंड में थी उन्होंने कहा हमको भी ट्रेड मोनोपोली दो कि हम भी इंडिया जाके व्यापार कर सकें। तो जो उनकी क्वीन थी उस पर इन बच इन लोगों का थोड़ा प्रेशर था। तो जब इन लोगों का प्रेशर था तो उन लोगों ने क्या कहा कि हम इंडिया के साथ ट्रेडिंग बंद कर रहे हैं और क्या रहने देंगे, इंडिया के साथ चाय का व्यापार और चाइना के साथ व्यापार। ठीक है, tea trade और ट्रेड विद चाइना हम रखेंगे। ठीक है, ये उन्होंने कहा। और सेकंड थर्ड थिंग क्या कही इन लोगों ने, क्रिश्चियन जो थे, ये ब्रिटिशर्स आए, इनके साथ क्रिश्चियंस आए, क्रिश्चियन मिशनरीज थे जो वो आए। उन्होंने क्या किया, मतलब इस एक्ट के थ्रू उनको राइट मिला कि वो अपना जो रिलीजन है उसको इंडिया में प्रीच कर सकते हैं। जैसे जो इंडियंस हैं उनको क्रिश्चियनिटी को, उनको मतलब एक्सप्लेन कर सकते हैं क्रिश्चियनिटी कैसी है ये, तो लोग क्रिश्चियन बने, ठीक है। तो कई लोगों ने मतलब इन लोगों ने कहा तो कई लोगों ने क्रिश्चियन जो रिलीजन है उसको एक्सेप्ट किया, ठीक है। इस इस एक्ट के थ्रू क्रिश्चियन लोगों को राइट मिला था कि आप लोग अपना धर्म का प्रचार कर सकते हो, कि अपने धर्म तो हमारे इंडिया में तब इतना लोग नहीं जानते थे तो कि ये कैसा धर्म है, इसमें क्या फ़ायदे हैं, क्या जो कुछ भी क्या करना रहता है, तो इन्होंने अपने रिलीजन का प्रचार प्रसार करना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। यही तीन पॉइंट हैं, ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं और सब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं। अब हम मूव करेंगे सेकंड जो है चार्टर एक्ट, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चार्टर एक्ट कौन सा, 1833, ठीक है, कौन सा charter act 1833, ठीक है। इस, इस एक्ट ने क्या किया, जो एबॉलिश कर दिया ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ कंपनी की, कंपनी की जो व्यापार की एक्टिविटीज़ थी उनको बंद करने की बात की कही। तो क्या हुआ कि जो कंपनी प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बन गई, मतलब पूरा शासन टाइप की बॉडी बन गई। कौन? कंपनी। अब कंपनी व्यापार नहीं, कंपनी शासन करने लगी थी किसमें, इंडिया पे, ठीक है। और किसके अंडर थी कंपनी? कंपनी जो ब्रिटिश क्राउन था उनके अंडर, मतलब उनके जो रूल्स रेगुलेशन वो इंडिया में लगा रही थी कंपनी, ठीक है। अब क्या हुआ कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उनको क्या बना दिया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। देखो governor, governor general of Bengal, Bengal को क्या बनाया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। जो पहले क्या था कि गवर्नर को, जो बंगाल का गवर्नर था वो गवर्नर जनरल बनाया था, ठीक है। वो कौन थे पहले, वॉरेन हेस्टिंग। अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया पहले कौन बने, इंडिया कौन बने सबसे पहले, विलियम बेंटिक। कौन बने, ठीक है, विलियम बेंटिक, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है, first governor general of India William Bentinck, first governor general of India, first governor general वो ऑफ इंडिया नहीं थे, वो सिर्फ गवर्नर जनरल थे जो पहले, वो कौन थे, वॉरेन हेस्टिंग। और first governor general of India William Bentinck, ठीक है। ये किस एक्ट के through first governor general of India बनाए गए थे, charter act of 1833 के, ठीक है।
ठीक है, देखिए अब क्या किया गया, जो गवर्नर जनरल थे बंगाल के, तो मद्रास और बॉम्बे के जो गवर्नर्स थे उनको क्या बनाया गया था कि सबॉर्डिनेट बनाया गया था कि वो अपने अपने उसमें रूल बना सकते हैं मद्रास और बॉम्बे में। अब इस एक्ट के थ्रू क्या हुआ, जो गवर्नर जनरल जो थे मद्रास और बॉम्बे को, तो उनकी पावर चली गई, उनकी पावर चली गई तो ये पावर किसके पास आ गई, governor general of India William Bentinck के पास। किसके पास, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास इसकी पावर आ गई थी टू मेक लॉज। अपने बंगाल के लिए भी बनाए गए ये और बॉम्बे और मद्रास के लिए भी कानून अब कौन बनाएंगे, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, पहले किसके पास पावर थी बॉम्बे और मद्रास के कानून बनाने की, मद्रास के गवर्नर के पास और बॉम्बे के गवर्नर के पास पर, लेकिन जब ये एक्ट आया तो उनकी ये पावर स्नैच कर ली गई और ये पावर किसको दे दी गई, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और वो कौन थे, विलियम बेंटिंक। ठीक है, अब क्या हुआ कि जब ये सब हो रहा था, charter act of 1833 आ गया था, तो एक लॉ मेंबर बनाया जिसको लॉ के बारे में, अब जैसे आप रूल प्रशासन करोगे तो आप लॉ मेंबर, तो इसमें क्या बना, एक लॉ मेंबर बना गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी, तो वो कौन बना, लॉर्ड मैकाले। लॉर्ड मैकाले जो थे first law member of India बने थे। ठीक है, लॉ मेंबर कौन बना, लॉर्ड मैकाले। ठीक है, अब आता है next charter, charter act of 1853। Charter act of 1853, ठीक है, ये चार्टर एक्ट अब आता है। ठीक है, अब देखिए जो ये charter act of 1853 आया, इसमें क्या कहा गया, जो इंडियंस को उनको ओपन कंपटीशन करा दिया गया। ठीक है, ओपन कंपटीशन, ये भी क्वेश्चन में आता है कि ओपन कंपटीशन कब कराया गया है। ठीक है, ठीक है, ओपन कंपटीशन कब कराया गया है, ओपन कंपटीशन कब कराया गया है, charter act of 1853। मतलब पहले क्या था कि ब्रिटिशर ही ऑफिसर्स बन सकते थे, लेकिन इस एक्ट के द्वारा इंडियंस भी अप्लाई कर सकते थे। ठीक है, और जो इस एक्ट के द्वारा और क्या हुआ, जो बड़ी बड़ी पोस्ट रहती थी काउंसलर की, ठीक है, जो भी अपॉइंटमेंट, अब क्या किया कि कि जो अप्रूवल ऑफ क्राउन, जो ब्रिटिश क्राउन था उसका अप्रूवल ज़रूरी हो गया था कि कोई भी बड़ी पोस्ट के लिए। और ओपन कंपटीशन सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है इस charter act of 1853 की ओपन कंपटीशन, ये कई बार क्वेश्चन में आता है कि ओपन कंपटीशन इंडियंस को हाई अच्छे पद के लिए ओपन कंपटीशन कब हुआ था? कब हुआ था? 1853 के चार्टर एक्ट के द्वारा 1853 के चार्टर एक्ट के द्वारा हमको राइट मिला था कि हम भी मतलब कोई भी एग्ज़ाम सिविल सर्विसेज वगैरह एग्ज़ाम दे सकते हैं। और उसके बाद कई टेन ईयर्स के बाद हम लोग का कोई भी इंसान सेलेक्ट हुआ था, ठीक है? Thank you. इसमें आपको चार्टर एक्ट जो तीन थे वो आपको एक्सप्लेन एक्सप्लेन किए गए हैं और keep watching, keep sharing and keep learning, ठीक है? सबसे इम्पॉर्टेंट है कीप लर्निंग, आप याद करते रहो, ठीक है।